गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करेंगे वर्कशीट नंबर टेन। और बेटा देखो कितना अच्छा टॉपिक है, भोजन में पोषक तत्व, कि हम जो खाना खाते हैं उसमें कौन-कौन से ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी हैं। देखो कितना अच्छा स्लोगन लिखा है कि जैसा खाना वैसा होना। हाँ, जैसे बड़े लोग कहते हैं ना कि अगर हम अच्छा खाना खाएंगे तो हमारा मन भी वैसा ही होगा, क्योंकि अच्छा खाना और पौष्टिक आहार खाने से हमारे शरीर को ऊर्जा मिलेगी और हम चुस्त दुरुस्त रहेंगे, एकदम तंदुरुस्त रहेंगे। क्योंकि भोजन के अंदर ये सारे तत्व होते हैं जो हमें क्या देते हैं बेटा, शक्ति देते हैं और काम करने में हमारी हेल्प करते हैं। कौन-कौन से तत्व? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, विटामिन, खनिज लवण, रेशे और जल। तो यहाँ से आप देखें कार्बोहाइड्रेट कौन सा भोज्य पदार्थ है जो हमें ऊर्जा देगा, जैसे केला और गन्ना, जो आप आटा खाते हैं, चावल होते हैं, उन सब में कार्बोहाइड्रेट होता है। प्रोटीन में क्या है? प्रोटीन हमारे शरीर की वृद्धि के लिए चाहिए और ये हमें दूध, चिकन, अंडा, इन सब चीज़ों से मिलता है, फलीदार चीज़ों से मिलता है। वसा को आप देखें, बहुत अधिक ऊर्जा तली हुई चीज़ों से, कहते हैं ना वसा मिल रही है, जिससे हम फैटी हो जाते हैं, मोटापा आ जाता है। लेकिन कुछ मात्रा में हमें वसा भी चाहिए, ये मछली से मिलेगी हमें, है ना, और हमें ऑयल से मिलती है, घी तेल से मिलती है। और विटामिन्स जो होते हैं वो हमारे शरीर को बीमारियों से बचाते हैं। और विटामिन्स हमें सारे फलों से मिलेंगे, है ना, और किससे मिलेंगे हमें? सब्जियों से मिलेंगे विटामिन्स, दूध से भी मिलता है। अब देखिए खनिज लवण, खनिज लवण भी बहुत ज़रूरी है, जैसे विटामिन्स है वैसे खनिज लवण है, ये भी हमारे बॉडी को स्वस्थ रखने में हेल्प करते हैं। और खनिज लवण हमें मिलते हैं सब्जियों से, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स से, और हमें मछली से भी मिलता है। इस तरह से हम नेक्स्ट पर आएँ तो देखें फाइबर, रेशेदार चीज़ें जो हम सलाद खाते हैं बच्चों, सलाद से हमें ये फाइबर्स मिलते हैं। सलाद के अंदर आप खीरा, टमाटर, प्याज, गाजर, मूली, ये सब चीज़ें खाते हैं ना, और ये हमारे शरीर को स्वस्थ रखता है क्योंकि पाचन तंत्र को साफ रखने में ये हमारी हेल्प करता है। फिर देखें पानी, पानी तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बार-बार बताया जाता है कि शरीर हमारा जो है 75% पानी से बना हुआ है, तो पानी को हमारे शरीर में कमी नहीं होनी चाहिए पानी की, और हमें अधिक से अधिक पानी पीना चाहिए, 10-15 गिलास पानी ज़रूर पीना चाहिए। ओके, अब देखिए कितनी अच्छी पज़ल आपके पास आई है ये। इस वर्ग पहेली में आपको ढूंढना है दो भोज्य पदार्थ हर एक पोषक तत्व के। तो कुछ तो मैं आपकी हेल्प करूंगी, कुछ आप अपने आप ढूंढेंगे। कार्बोहाइड्रेट के लिए अगर हम देखें तो कार्बोहाइड्रेट हमें किससे मिलता है बेटा? चावल से मिलता है, है ना। तो देखो एक मिला, ऐसी आप और ढूंढिए कार्बोहाइड्रेट हमें किससे मिलेगा। देखो ये लिखा है चिकन, वैसे प्रोटीन भी मिलता है इससे हमें, और प्रोटीन के लिए चिकन होता है, है ना।
केला और गन्ना भी आपको मिल जाएगा इसके अंदर अगर आप ढूंढेंगे तो, क्योंकि कार्बोहाइड्रेट के लिए हमें पहले अंडरलाइन करना है, उसके बाद हमें प्रोटीन के लिए हमें चिकन मिल गया था इसलिए हमने अंडरलाइन कर लिया। दूध भी मिल गया हमें देखो प्रोटीन के लिए। फिर आप देखिए वसा, वसा तो क्या होती है जो हमें ऑयली चीज़ों से मिलती है, है ना, घी और तेल, इन सब चीज़ों से मिलती है। तो ये आप ढूंढेंगे इसके अंदर, जैसे मछली लिखा है ये आपको मिला, इसी तरह से पनीर भी मिलेगा लिखा हुआ, ठीक है। ये देखो ढूंढते जाएंगे आप, मिलता चला जाएगा। विटामिन्स में देखेंगे, विटामिन्स हमें किससे मिलते हैं, अंडा, टमाटर, ये देखिए अंडा है ना, और टमाटर, आपको सब लिखा हुआ इसके अंदर मिलता चला जाएगा। आप ढंग से इसको करिए। खनिज लवण देखो, विटामिन्स के स्रोत ये संतरा भी है, तरबूज खनिज लवण का स्रोत है। इस तरह से आप फल, फल जो होते हैं खनिज लवण देते हैं हमें, ठीक है। तो ये आप अंडरलाइन करके एक जगह पर लिखेंगे। और फाइबर्स के लिए भी हमें क्या खाने चाहिए, फल खाने चाहिए और सब्जियां खानी चाहिए, ठीक है। तो अच्छे से ढूंढना इसको और फिर अंडरलाइन करके लिखना। फिर देखिए जोड़े मिलाइए, जोड़े मिलाइए कितना अच्छा दिया है। अब यहाँ पर आप इसको थोड़ा देखते जाएंगे। पानी, पानी किस में आएगा, शरीर के तापमान, नंबर एक ये हो गया। खनिज, खनिज से क्या होता है, उसके बाद खनिज देखिए आप नीचे चला, जीवन को सुरक्षित रखने का कार्य है। कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा देने वाला पदार्थ है, तीन नंबर पे ये है ना। उसके बाद वृद्धि में सहायक होता है प्रोटीन, चार नंबर पर ये आ गया। फिर रेशे ना हजम होने वाली चीज़ें जो होती हैं उनके लिए ज़रूरी होता है। तो हमने इस तरह से one two three four five सारा कंप्लीट कर लिया। अच्छे से आप इसको समझ के पूरी वर्कशीट को ध्यान से करेंगे और ये पज़ल अच्छे से बनाएंगे। ओके बच्चों, thank you बच्चों।